हेलो बच्चों, मैं के के वर्मा आप सभी को master stroke trick and technique NEET 2020 series में आपका स्वागत करते हैं। आज हम लोग डिस्कस करने जा रहे हैं Trick नंबर 2। टॉपिक है हमारा SHM equation based problems या क्वेश्चन। देखिए, इस प्रकार की प्रॉब्लम्स में हमेशा एक इक्वेशन दी होगी, जैसे मैंने एक दिखाया है क्वेश्चन कि x equal to 4 sine omega t plus 120 plus 3 sine omega t plus 30 degree. अब आपसे ये पूछा जाएगा कि इसका, इस जो इक्वेशन दी गई है इनका रिजल्टेंट एम्पलीट्यूड क्या होगा, और साथ में आपसे पूछा जाएगा कि दो इक्वेशन जो आपस में मिलाई गई हैं तो इनका जो रिजल्टेंट इक्वेशन बनेगी डिस्प्लेसमेंट की वो क्या होगी। तो ये अक्सर क्वेश्चन आते रहते हैं, वो चाहे JEE Mains हो या नीट का क्वेश्चन हो। इसमें नीट 19 में आपसे क्वेश्चन इस पे पूछा जा चुका है, जो अभी हम क्वेश्चन सॉल्व भी करेंगे, ठीक है। तो देखिए इसकी Trick क्या है, इसकी टेक्निक क्या है। तो देखिए इसमें एक इक्वेशन हमने लिखा है, ये टेक्निक का फॉर्मूला है जिसको आपको कुछ समझना है कि कैसे हम इसको, अ, देखेंगे, ठीक है। जैसे x equal to A net sine bracket में phase of A one plus phi. अब आपका चैलेंज यही है कि ए नेट कैसे फाइंड किया जाए, फेज ऑफ ए वन है क्या चीज और प्लस जो फाई लिखा है ये क्या है। अगर इनको हम अच्छे से समझ जाते हैं, इन बातों को समझ जाते हैं तो हम Trick यूज कर ले जाएँगे। तो इनको समझने से पहले कुछ छोटे-छोटे पॉइंट है जो आपको सुनना है, समझना है और नोट कर लेना है, ठीक है। तो देखते हैं क्या है पॉइंट। ये 4 पॉइंट बताए गए हैं। पहली बात क्या है सुनिए, दोनों टर्म में साइन होना चाहिए। जैसे इक्वेशन आपके सामने है, पहले में भी साइन है और दूसरे में भी साइन है, क्लियर। इसका मतलब है हमारी ये इक्वेशन सही है अपने Trick के अकॉर्डिंग, ओके। नेक्स्ट पॉइंट है कि दोनों टर्म के बीच में प्लस होना चाहिए। जैसे ये देखो दोनों के बीच में क्या लिखा है, प्लस लिखा है। हाँ, ऐसा हो सकता है कि दोनों में साइन ना हो, किसी में एक में साइन हो एक में कॉस हो, या ऐसा भी हो सकता है कि बीच में प्लस ना हो माइनस हो, तो क्या करेंगे। तो वो सब चीजें अभी हमें यही समझना है इस केस के अंदर, ठीक है। नेक्स्ट पॉइंट ये है, आपको ये समझना है कि ए वन कैसे फाइंड किया जाए, क्योंकि आपको मालूम है फेज ऑफ ए वन लिखना है, तो ए वन उसे आप बोलेंगे जिसका फेज छोटा लिखा होगा। जैसे देखिए क्वेश्चन में एक ये ए है और एक ये ए है। अब इसके साथ देखो लिखा हुआ 120 डिग्री और इसके साथ लिखा है 30 डिग्री, ठीक है। तो मैंने कहा है कि ए वन वह होगा जिसका फेज छोटा हो। अब देखिए 30 डिग्री छोटा है और 120 बड़ा है, तो इसका मतलब जो 3 है ये हमारा ए वन कहलाएगा और जो आपका ए फोर है वो हमारा क्या कहलाएगा, ए टू कहलाएगा। क्लियर, ओके। नेक्स्ट पॉइंट ये है कि ये नेट कैसे बनाएँगे। तो ए वन ए टू जब मुझे मिल जाएँगे तो उनको हम वेक्टर मान के उनका वेक्टर एडिशन करेंगे और फिर ए नेट को फाइंड आउट कर लेंगे। तो चलिए देखते हैं, इस Trick को फॉलो करते हैं कैसे क्वेश्चन बनते हैं। अब देखिए इन Trick को हम अपने प्रॉब्लम्स में कैसे हैंडल करते हैं वो समझना है, ठीक है। तो चलो नेक्स्ट क्वेश्चन के साथ अब इन Trick को समझ, समझा जाए कि कैसे इनको अप्लाई किया जाएगा, ठीक है।
अब देखिए ये सारे जो पॉइंट हमने Trick के पॉइंट बताए हैं, अब इनको हम किस तरीके से यूज करें अपने न्यूमेरिकल्स में, यही टेक्निक आपको सीखनी है। तो ये चारों पॉइंट हमने समझ लिया है कि किस तरीके से इसको यूज करना है, तो न्यूमेरिकल के जरिए हम चारों पॉइंट को रिवाइज कराते हैं। ठीक है, चलो चलते हैं, देखते हैं। देखिए मैंने पहला क्वेश्चन ले लिया, x equal to four sine omega t plus one twenty degree plus three sine omega t plus thirty degree, जो हमने अभी एग्जाम्पल में आपको हम दिखा रहे थे। अब हमें इसमें दो काम करने हैं, एक तो ए नेट निकालना है और दूसरी क्वेश्चन बनानी है। तो सबसे पहले क्वेश्चन याद करते हैं जिसे हमने Trick में यूज किया है कि x equal to A net sine phase of A one plus phi. ये Trick फॉर्मूला है। अब कैसे इसको देखा जाए, आप बात समझिए। Trick में हमने कौन-कौन से पॉइंट बताए थे, सुनिएगा ध्यान से, याद करिएगा। सबसे पहले ये देखना है कि दोनों में साइन होना चाहिए। हाँ, दोनों में साइन है। देखिए यहाँ भी साइन है, यहाँ भी साइन है, क्लियर। दोनों के बीच में क्या होना चाहिए, प्लस होना चाहिए। इसका मतलब ये भी ठीक है, प्लस भी है। अब इसका मतलब ये हुआ कि मेरी कंडीशन सब सही है। अब हम इस Trick को लगा सकते हैं। तो अब हम क्या करें, सबसे पहला काम कि हम ए वन कैसे जाने कौन ए वन होगा, किसे ए टू कहें। तो देखिए मैंने कहा था ए वन उसे कहा जाएगा जिसके साइन के साथ जो फेज होगा वो छोटा होगा। तो आप ये जो थ्री है इसको आप नाम ए वन दे देंगे। चलिए इस पे नाम लिख देते हैं, ये ए वन है, और इसे आप नाम दे देंगे ए टू। क्लियर। तो सबसे पहला जो पॉइंट यहाँ आता है, आपको ए नेट निकालना आता है कि पहले हम ए नेट निकालेंगे। तो हमने आपको बताया था कि ए नेट निकालने का एक ही तरीका है कि ए वन और ए टू जो हमें मिल गए हैं इनको हम वेक्टर मान के इसको यूज करेंगे। ठीक है, तो वेक्टर मानते हैं तो हमेशा एक काम करना है, ए वन को हमेशा एक्स एक्सिस पे रखेंगे। जैसे ए वन हमने नोट कर लिया, A one equal to three unit. Okay, अब बात आती है कि ए टू कहाँ रखा जाए। तो ए टू निकालने का एक तरीका है कि दो, दोनों जो एंगल दिए हैं 120 और 30 डिग्री, ठीक है, इन दोनों को डिफरेंस कर दीजिए। देखिए 120 में जब 30 डिफरेंस करेंगे तो 90 डिग्री आएगा। इसका मतलब ये हुआ कि हम ए वन से ए टू को 90 डिग्री पे रखेंगे। तो जैसे हमने इसको यहाँ रख दिया, ये आपका हो गया ए टू, इसकी वैल्यू कितनी दी है, 4 यूनिट। ठीक, क्लियर। अब देखिए ए नेट हम निकाल सकते हैं बड़े, बड़े इजी तरीके से कि ए नेट होगा क्या। तो आपको मालूम है 90 डिग्री पे अंडर रूट चलता है, under root three square plus four square, ये अंडर रूट 25 वैल्यू कितनी आ जाएगी, 5 यूनिट। ठीक है, अगर आप नहीं जानते हैं तो समझ सकते हैं साइड में। देखिए कैसे, तो ये आपका जब ए नेट निकालोगे तो under root three square plus four square, clear. तो ये आपका बनेगा नाइन प्लस सिक्सटीन, ये आपका बनेगा 25, जो बराबर किसके आएगा, 5 के। ओके, तो ये हमारा कंप्लीट ए नेट हमें मालूम हो गया कितना ए नेट निकल के आया, 5 यूनिट। चलिए अब वैल्यू रखते हैं। तो हम वैल्यू अब देखिए आंसर बनाने हम लोग जा रहे हैं।
ठीक है, तो देखिए आंसर हम लोग लिख सकते हैं। क्या लिखेंगे, x equal to A net कितना आया, 5 साइन, हमने लिखा था phase of A one, A one का फेज लिखा जाएगा केवल, तो omega t plus thirty degree, okay, plus five, ये हमने नोट कर लिया। अब बात आती है कि फाई कैसे फाइंड किया जाए। तो फाई हमेशा ए वन से बनने वाला एंगल होता है, ये एंगल होता है, ठीक है, इसी को हम फाई कहते हैं। तो अब इसको हम कैसे देखेंगे, तो देखिए इसमें हम ज्योमेट्री यूज कर लेते हैं, आपको मालूम है, ऐसे आप बना लीजिए 90 डिग्री के केस में हमेशा जी, ये 4, ये 3 और ये 5, इसकी वैल्यू 37 डिग्री होती है, ठीक है। तो 4 और 5 के बीच में जो एंगल होता है वो 37 होता है, और 3 और 5 के बीच में जो एंगल होता है वो 53 डिग्री होता है। क्लियर। तो हमें देखिए 5 मिल गया, 3 और 5 देखना, 3 और 5 के बीच में एंगल कितना हो जाएगा, 53 डिग्री। तो इसको आप लिख सकते हैं 5 sine omega t plus 30 degree plus 53 degree. अब ऑप्शन में ऐसे हो तो ऐसे टिक कर दीजिए, अगर दोनों को ऐड किया गया हो तो ऐड कर लीजिएगा, ठीक है। इस तरीके से देखिए पहला क्वेश्चन कंप्लीट हो जाता है। अब हम क्या करेंगे, इसी Trick को हम दूसरे क्वेश्चन से और क्लियर करते हैं। अब देखिए क्वेश्चन नंबर 2 दिया गया है आपको कि x equal to A sine omega t plus A cos omega t. तो सबसे पहले मेन Trick वाला फॉर्मूला लिख लिया जाए, इससे आपको अच्छे समझ में आ जाएगा। तो A net sine phase of A one plus five, okay. अब हमारा पहला काम है कि ए वन किसे कहेंगे, तो, तो अब देखिए ए वन ए टू निकालने से पहले एक काम और करना पड़ेगा आपको। क्या ये देखना है कि दोनों में साइन होना चाहिए। देखिए इसमें साइन है जबकि इसमें क्या है कॉस, हमने भी बात की थी कि साइन के अलावा कॉस भी हो सकता है। तो अब देखिए कॉस को कैसे हम कन्वर्ट करेंगे, तो कॉस को आपको पहले साइन में बदलना पड़ेगा, ठीक है। तो देखिए कैसे बदलते हैं कॉस को साइन में। तो देखिए x equal to A sine omega t plus A sine omega t plus, अब देखिए कॉस को जब भी आप साइन में बदलिएगा 90 डिग्री प्लस कर दीजिएगा। इसमें क्या करेंगे आप 90 डिग्री प्लस कर देंगे, ठीक है। तो लो 90 डिग्री आपने इसमें क्या किया, प्लस कर दिया। अब देखिए टर्म कंप्लीट हो गया, पिछला जो हमने Trick में बताया था। अब देखिए मैंने क्या कहा था, दोनों में साइन होना चाहिए, हाँ है, दोनों के बीच में प्लस होना चाहिए, वो भी ठीक है। अब हम बात करें किसको हम ए वन नाम दें और किसको हम ए टू नाम दें। बड़ा सवाल तो ये है किसे ए वन कहा जाए। तो अब देखिए इसको आप नाम ए वन दे दें और इसको आप नाम ए टू देंगे, क्योंकि इसके साथ देखिए फेज बड़ा हो गया और ये फेज छोटा हो गया। क्लियर। तो देखिए इसका नाम हम रख देते हैं, ये हमारा ए वन है और ये हमारा क्या कहलाएगा ए टू। अब ए नेट निकाला जाए, सबसे पहले ए नेट निकालते हैं। तो देखिए क्या करेंगे। देखिए मैंने आपसे कहा था कि ए नेट निकालने का एक तरीका, पहले ए वन निकाल लीजिए, उसे एक्स एक्सिस पे रख दीजिए। तो ए वन को मैंने नोट किया, ए वन हमने लिख दिया, ए वन इक्वल टू कितना, ए। क्लियर। अब ए टू जब लिखेंगे तो ए वन से एंगल बनाते हैं, दोनों के बीच का डिफरेंस हमेशा निकालना। देखिए इसके इसके बीच का डिफरेंस कितना है, 90 डिग्री, तो 90 डिग्री पे इसको आप दिखा दीजिएगा ऐसे। ये देखो 90 डिग्री पे हमने इसको दिखा दिया, ये आपका ए टू आ गया और वो भी ए। अब 90 डिग्री पे हैं तो इस केस के लिए ए नेट आप जानते हैं अंडर रूट करके निकाल सकते हैं, तो आपका आएगा result A root two. Clear, A net आ गया। अब, अब देखिए दोनों एंगल जब बराबर हों तो आपको मालूम है बीच का एंगल बताना कोई बड़ी कहानी नहीं है, कितना एंगल होगा 45 डिग्री। चलिए आंसर लिखते हैं। तो x equal to क्या होगा, देखिए A one A okay sine, इसका फेज ओमेगा टी ही है तो ओमेगा टी और प्लस जो फाई है कितना 45 डिग्री, ऐसा दिया हो। हाँ, ए वन की जो वैल्यू थी, ये जो ए, ए था नेट, वो आपका ए रूट टू है, ठीक है, इसको सही कर लेते हैं, ये आपको दिया था ए रूट टू। क्लियर। अब इसे सही से नोट कर लेते हैं, तो ये बना A root two sine omega t plus, इसको आप रेडियन में भी लिख सकते हैं पाई बाई फोर, ठीक है। अब इस तरीके से रिजल्ट आ गया। देखिए कितनी ये यूजफुल Trick है, कितने भी बड़े क्वेश्चन हो ये इस तरीके के क्वेश्चन वाले को कि आपको मालूम है इनको अगर सॉल्व करेंगे तो ट्रिग्नोमेट्री यूज करनी पड़ेगी। अब बिना ट्रिग्नोमेट्री के हम Trick से इसको सॉल्व कर रहे हैं। एक एग्जाम्पल और देखिए और अच्छे से समझ लीजिए कैसे इसको हैंडल किया जाता है। देखिए example three, x equal to A naught plus A sine omega t plus B cos omega t, ठीक है। पहले आपको फॉर्मूला नोट करना है, Trick वाला formula, x equal to A net, अब तो याद हो गया होगा आप सभी लोगों को, sine phase of A one plus phi. Clear. अब ये ए नेट और ये सब निकालने से पहले आपको ये समझना है कि दोनों में साइन होना जरूरी है। तो चलते हैं दोनों में साइन बना देते हैं। तो आपको मैंने बताया था कॉस को साइन में बदलने का तरीका कि साइन में 90 डिग्री आप ऐड कर लीजिए, ठीक है। लिखते हैं x equal to A naught plus A sine omega t plus B sine omega t. अब कॉस को बदलना है तो 90 डिग्री इसमें ऐड कर लीजिए, ठीक है, हो गया। अब चलते हैं ए नेट निकालने। तो ए नेट निकालने के लिए क्या तरीका है, हमने आपको बताया है कि ए नेट कैसे फाइंड किया जाता है। अब आपको पहले पहचान करना है कौन इसमें ए वन है कौन इसमें ए टू है। देखिए ए वन ए टू को पहचान करने का तरीका है फेज। देखिए ये फेज छोटा है और ये फेज बड़ा है, क्लियर। तो ये आपका कहलाएगा ए वन और ये आपको कहलाएगा ए टू। ए वन को हमेशा एक्स एक्सिस पर रखेंगे तो ए वन जो आपको आया है वो कितना आया ए, और जो ए टू आपका आया है वो कितना आया है बी। अब लेकिन दोनों के बीच में एंगल कितना है 90, तो 90 डिग्री पे से रख दीजिएगा इस तरीके से, ठीक है। तो ए टू इक्वल टू कितना आ गया बी। इसका रिजल्ट निकालेंगे तो ए जो नेट आएगा वो आएगा under root A square plus B square. Clear.
तो ये अब हमारे पास फॉर्मूला हो गया ए नेट का, under root A square plus B square. अब देखिए यही क्वेश्चन नीट 19 में पूछा जा चुका है, ये क्वेश्चन नीट 19 में आया था, ठीक है, उसमें इतना ही पूछा गया था। अब आप चाहें तो इसको आप पूरा सॉल्व कर सकते हैं क्योंकि आपको मालूम है किस तरीके से। तो देखिए अगर आपको यक्स निकालना हो तो आप लिख सकते हैं under root A square plus B square into sine omega t plus. अब देखिए दोनों के बीच अगर वैल्यू अब क्लियर है नहीं तो आप क्या करेंगे, यहाँ पर आप फाई ले लीजिए। अब देखिए फाई लिखने का तरीका आपको मैंने बताया था एडिशन वेक्टर में कि tan फाई आप निकाल सकते हैं। क्या करेंगे कि b sine theta upon A plus B cos theta. तो फाई जब लिखेंगे तो इसको अब ऐसे लिखना पड़े, पड़ेगा tan inverse B sine theta upon A plus B cos theta. Okay, यहाँ बी रहेगा, क्लियर। अब यहाँ वैल्यू रख सकते हैं आप, देखिए under root A square plus B square into sine omega t plus tan inverse B sine theta upon A plus B cos theta, ठीक है, इस तरीके से आंसर। बट क्वेश्चन इतना ही पूछा गया था ऊपर वाला, तो आप इतने से ही सॉल्व कर सकते थे। Point number two, SHM identification, ठीक है। तो हमारे एग्जाम में कुछ ऐसी प्रॉब्लम्स भी आती हैं जिसमें कोई क्वेश्चन दी होगी और आपको आइडेंटिफाई करना होता है कि ये पीरियोडिक फंक्शन है या नॉन पीरियोडिक फंक्शन है, और साथ में ये भी बताना होता है कि वो बॉडी SHM कर रही है कि वो नॉन SHM कर रही है, ठीक है। तो देखिए ऐसे कैसे समझा जाए, तो इसके लिए कुछ फंक्शन है जो आपको समझना होगा, याद करना पड़ेगा, ठीक है। तो बहुत छोटे-छोटे फंक्शन है जिसे, जिसकी हेल्प से आप बिना उसका कैलकुलेशन किए ही सारे आंसर को पा सकते हैं आप। तो देखिए पीरियोडिक और नॉन पीरियोडिक फंक्शन। पीरियोडिक के लिए आप क्या कहेंगे कि अगर वो ट्रिग्नोमेट्रिक फंक्शन है तो उसे पीरियोडिक बोलेंगे। ट्रिग्नोमेट्रिक फंक्शन का मतलब उसमें साइन थीटा हो, cos theta, tan theta, cot theta, sine three theta, sine four theta वगैरह वगैरह, ठीक है। अगर इस तरीके से फंक्शन दिए हैं तो आप तुरंत समझ जाइए ट्रिग्नोमेट्रिक फंक्शन, और अगर ट्रिग्नोमेट्रिक फंक्शन है तो वो पीरियोडिक फंक्शन होगा, क्लियर। नॉन पीरियोडिक जो होते हैं वो कैसे हम समझेंगे, तो उसके लिए दो बातें आपको समझनी है। एक तो वो एक्सपोनेंशियल फंक्शन होंगे और दूसरी चीज होगी लॉगरिथमेटिक फंक्शन होंगे, जैसे लॉग के फॉर्म में दिया होगा, ठीक है। और जो पीरियोडिक फंक्शन होते हैं वो दो तरीके के फंक्शन होते हैं, एक तो SHM और एक not S H M, मतलब कुछ बॉडी जो SHM कर रही होंगी और कुछ बॉडी ऐसे होंगे जो SHM तो नहीं कर रहे होंगे बट वो पीरियोडिक फंक्शन जरूर होंगे। जैसे देखिए, अब देखिए यहाँ पर मैंने दिखाया है कि SHM और ये सारे not SHM। तो कैसे आप पहचानेंगे, तो पहचान देखिए कितनी आसान है। Sine omega t, cos omega t, cos two omega t के फॉर्म में अगर वो दिए हैं तो सारे के सारे वो SHM होंगे। Tan theta, cot theta, sec theta अगर इस तरीके से दिए गए हैं तो वो सब not SHM कर रहे होंगे। ठीक है, तो ये Trick आपने समझ लिया। अब चलिए एग्जाम्पल के थ्रू हम इस सारी बातों को डिस्कस करते हैं। अब देखिए आपके सामने कुछ एग्जाम्पल मैंने लिए हैं। अब इसमें हमें आइडेंटिफाई करना है कि पीरियोडिक हैं या not non periodic हैं या SHM करेंगे या नहीं करेंगे, तो हम साथ में डिस्कस करते चलेंगे और सारे आंसर को बताएंगे। जैसे पहला क्वेश्चन दिया है कि x equal to a sine omega t. अब बताइए इसका फंक्शन कैसा है, ट्रिग्नोमेट्री फंक्शन है ना, तो अगर ट्रिग्नोमेट्री फंक्शन है तो पक्का हो गया कि पीरियोडिक होगा। एक बात, अगर साइन कॉस दिया हो, साइन हो कॉस हो, तो ऐसे फंक्शन आपके SHM करते हैं। तो ठीक है, तो क्लियर हो गया कि फंक्शन कैसा है, यह इक्वेशन कैसे है, तो पीरियोडिक इक्वेशन है और साथ में क्या कर रही है, SHM कर रही है। ओके, एग्जाम्पल नंबर टू में चला चलते हैं, देखते हैं। लिखा हुआ है कि x equal to a cos two omega t. पक्का है ये भी साइन कॉस का ही टर्म है, मतलब ट्रिग्नोमेट्री फंक्शन है, तो पीरियोडिक तो होगा, टिक हो गया कि पीरियोडिक होगा। ओके, और बात करती है कि वो SHM करेगा कि नहीं, तो हमने SHM के लिए पहचान बताई थी कि साइन ओमेगा टी हो सकता है, कॉस ओमेगा टी हो सकता है, कॉस टू ओमेगा टी हो सकता है। इसका मतलब ये हुआ कि ये SHM कर रहा है। ठीक है, नेक्स्ट देखिए क्या है, a sine omega t plus a cos omega t, दोनों में देखो ट्रिग्नोमेट्रिक फंक्शन पीरियोडिक तो टिक कर दीजिए और साथ में ये SHM कर रही है। अब देखिए ये पीरियोडिक तो है क्योंकि साइन का फंक्शन है, बट पावर लगी है, पावर होगी तो ये कभी भी SHM नहीं करेगी क्योंकि हमने अपनी Trick में ये चीज दिखाई है। ठीक है, अब देखिए इसमें SHM जो कर रही है उसमें पावर नहीं है। ठीक है, तो अगर SHM कर रही होंगी तो पावर नहीं होगी, अगर पावर है तो वो सारे के सारे not SHM में चली जाएंगी। तो आप देख रहे हैं पावर नहीं, तो ये पीरियोडिक होगी बट SHM नहीं करेगी। ठीक है, नेक्स्ट एग्जांपल देखिए, cos omega t, cos three omega t, cos five omega t, ये तो क्लियर है पीरियोडिक होगी बट ये SHM नहीं करेगी, सबका फेज अलग अलग दिया हुआ है, एक में वन है, एक में थ्री है, एक में फाइव है। नेक्स्ट एग्जांपल देखिए, थ्री कॉस ब्रैकेट में pi by four minus two omega t, ये भी कॉस का फंक्शन है, मतलब ट्रिग्नोमेट्रिक फंक्शन है, पीरियोडिक होगा और कॉस का फॉर्म है इसलिए SHM भी कर रहा है। ठीक है, नेक्स्ट एग्जाम्पल देखिए, देखिए क्या लिखा हुआ है कि one plus omega t plus omega square t square. देखिए इसमें ट्रिग्नोमेट्रिक फंक्शन नहीं है तो सीधे आप चले जाइए कहाँ, ये नॉन पीरियोडिक होगी। ठीक है, देखिए एक्सपोनेंशियल फंक्शन है, ये भी पक्का है नॉन पीरियोडिक होगी। अब देखिए ई का पावर है, हमने आपको बताया था एक्सपोनेंशियल फंक्शन जितने भी होते हैं वो सब नॉन पीरियोडिक होते हैं, तो यहाँ क्रॉस लगा दीजिए और ये नॉन पीरियोडिक हो जाएगी। ठीक है, या ये देखिए अभी देखो लॉग का फंक्शन है, ये भी नॉन पीरियोडिक होगी। ठीक, कि आपको एक क्वेश्चन दी गई है कि y equal to L N log L N log two t. तो देखिए ये लॉग का फ़ंक्शन है तो ये पीरियोडिक नहीं होगी, SHM नहीं करेगी, ठीक है, तो केवल ये नॉन पीरियोडिक होगी। Clear. Sine omega t cos omega t trigonometry function है, इसका मतलब पीरियोडिक होगी, बट देखिए एक में ओमेगा टी लिखा है, एक में टू ओमेगा टी लिखा है, तो ये not SHM करेगी, ठीक है। नेक्स्ट देखिए कॉस दिया है, ये तो पक्का है ट्रिग्नोमेट्रिक फ़ंक्शन है, बट हमने जो आपको पीरियोडिक फ़ंक्शन में बात बताई थी उसमें sine cos tan cot sine three theta sine four theta ये बातें बताई, पावर नहीं बताई थी। अगर पावर आ जाएगी तो क्या करेंगे, तो आप एक काम नया करेंगे, तो उसमें आप एक नई बात आपको बतानी है कि वो पीरियोडिक नहीं, फिर वो ऑसिलेटरी फ़ंक्शन होगा, मतलब ऑसिलेटरी फ़ंक्शन होगा बट वो पीरियोडिक नहीं होगी, पावर ले लेंगे, ठीक है, ध्यान रखिएगा। और देखिए दूसरी क्वेश्चन दिए साइन ओमेगा टी माइनस कॉस ओमेगा टी। देखिए पिछले दोनों एग्जाम्पल को कंपेयर करिए, देखिए sine omega t cos omega t दोनों में है, प्लस माइनस का इशू नहीं है यहाँ पर, सिर्फ अंतर है कि दोनों के देखिए यहाँ फेज सेम है और यहाँ दोनों के फेज अलग अलग हैं। अगर फेज सेम है तो पीरियोडिक के साथ साथ SHM करेगी, बट अगर फेज डिफरेंट है तो पीरियोडिक तो होगी बट वो SHM नहीं करेगी। क्लियर, ओके। तो इस प्रकार से हमारी Trick नंबर 2 कंप्लीट हो जाती है। अब आप अच्छे से समझ गए होंगे, दो टाइप के हमने क्वेश्चन लिए हैं, एक तो इक्वेशन बेस्ड प्रॉब्लम्स और दूसरे कि अगर इक्वेशन दी हो तो हमें आइडेंटिफाई कैसे करना होगा कि कौन सी इक्वेशन SHM कर रही है, कौन सी नहीं कर रही है, कौन सी पीरियोडिक होगी, कौन सी पीरियोडिक नहीं होगी, या कोई ऑसिलेटरी फ़ंक्शन तो नहीं है। तो यह हम उम्मीद करेंगे कि आप बहुत अच्छे से समझ गए होंगे और इसे रिवाइज करिएगा, नोट कर लेना अच्छे से वीडियो को पॉज करके और फिर रिवाइज करके एग्जाम में जाइएगा। आशा करते हैं कि जो हमारी Trick है वो आपके एग्जाम के लिए बहुत ही हेल्पफुल साबित होगी। Thank you, bye bye and take care.